Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो जी ये मेरे नए घर का रूटीन स्टार्ट हो चुका है और लग गई हूँ मैं अपने घर के और कामों में। काम भी चल रहे हैं, साथ में साथ ये Unboxing भी चल रही है मेरे सामानों की। तो देख सकते हैं वॉशिंग मशीन तो अभी पैक पड़ा है, उसको खोला ही नहीं है। तो मैंने कपड़े भिगो के रख दिए हैं जिससे कि ना ईजी हो जाता है। अब उसको रगड़ने करने का मेरे को नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ सर्फ में भिगो भिगो के रखूँगी तो सब आराम से रगड़े जाएंगे। उसके बाद मैं आ गई थी अपने बर्तनों को क्लीन करने के लिए। खाना अभी कुछ नहीं बन रहा है, बाहर से ही खाना आ रहा है और उसी के थोड़े बहुत बर्तन होते हैं, या फिर मैंने ना कुछ बर्तन ऐसे ले लेती हूँ, वो जो पैकर्स ने टेप लगाया था ना उससे मेरे बहुत सारे बर्तन ख़राब हुए हैं, बहुत सारे डब्बे ख़राब हुए हैं। तो वो मुझे है ना धीरे धीरे मैं एक एक डब्बा ले रही हूँ जो बिल्कुल खाली है तो मैं उनको साफ़ कर दे रही हूँ, क्योंकि ये टेप के जो निशान होते हैं ना, फिर ये क्या करेंगे ना, ये बहुत गंदे से दिखने शुरू हो जाएंगे। तो इनको रगड़ रगड़ के मुझे है ना साफ़ करना पड़ा, सारे टेप के दाग छुड़ाने पड़े। तो अभी तो मैं बस वही बर्तन है और घर के काम चल रहे हैं और मुझे और भी सामान वगैरह लगाना है। हाउस हेल्पर मैं अभी बिल्कुल नहीं सोच रही हूँ रखने की, क्योंकि साम कुछ जगह ही नहीं है, कुछ काम ऐसा है नहीं। थोड़ा बहुत जो बर्तन वगैरह होते हैं बस वो कर रही हूँ, या फिर थोड़ा बहुत जहाँ से जगह दिख रही है उसकी सफाइयाँ चल रही हैं, बाकी और कुछ नहीं चल रहा है। और जैसे जैसे चीज़ें मिल जाती हैं वो लगा देती हूँ। तो यहाँ अपना अभी मेरा दोपहर का टाइम है, बारह बज रहे होंगे, तभी मैं अपना बर्तन वगैरह कर रही थी। अच्छा, यहाँ जो कुछ सामान है ना वो बहुत मिक्स मैच हो रखा है, किसी में कुछ निकल रहा है, जैसे लास्ट में थोड़ा बहुत बचता है ना तो वो एक दूसरे कार्टन में बॉक्स में डाल देते हैं। तो मैंने सोचा कि कुछ बॉक्स जो खाली हो रहे हैं उनको बालकनी में रखूं, क्योंकि खाली ही नहीं लग रहा है रूम बिल्कुल भी। और बस मैं थोड़ा-थोड़ा करके उसको करती जा रही हूँ। यहाँ क्या है ना, मैं अकेली हूँ, अपने बच्चों के साथ हूँ, हस्बैंड अपना जो है ज्वाइन कर चुके हैं। तो वो क्या है ना, वो होटल में है, मैं भी होटल से आ गई थी क्योंकि मैं वहाँ रुक नहीं सकती थी। अगर मैं वहाँ रुकती तो घर के काफ़ी सारे काम ना रुक जाते, और मैं सोच रही हूँ जल्द से जल्द ये सेटिंग हो जाए और जिससे कि थोड़ा सा रिलैक्स मिलेगा। एक बार की मेहनत है, फिर तो यह है कि सब कुछ रूटीन में आ जाएगा ना, फिर उतना ज़्यादा चीज़ें प्रॉब्लम नहीं करेंगी। बट अभी मुझे है ना बिल्कुल रिलैक्स का टाइम नहीं है, मुझे ये सारी चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी सेट करनी पड़ेंगी। जैसे आप देख सकते हैं कि इतना सारा जो सामान है ना उनको सेट करने में मुझे बहुत टाइम लगने वाला है, तो इसलिए मैंने सोचा कि जाके अब शुरू करना पड़ेगा।
तो मैंने कुछ चीज़ें जो ली हैं ना वो केवल किचन के लिए ली हैं बॉक्स। बाकी किसी भी बॉक्स को मैं हाथ नहीं लगा रही हूँ। बाकी क्या होता है ना कि जैसे जो बड़ी चीज़ है वो तो ओपन हो चुकी है, किचन का रहता है या फिर दूसरे बॉक्स हैं वो कबर्ड के हैं, अलमीरा के हैं, बॉक्स के जो अंदर का सामान था उनके हैं, तो उनको मैं बहुत ज़्यादा हाथ नहीं लगा रही हूँ। फ़िलहाल मेरा टारगेट जो है वो किचन का है कि उसका जो सामान है वो ज़्यादा है तो मैं उनको लगा लूँ। तो यहाँ मैं अभी सोच रही थी कि मैं अपना इंडक्शन ढूँढूँ, तो उसके साथ साथ मुझे फिर कपड़ों की क्लिप्स मिल गई। तो मुझे अभी धोने थे कपड़े, एक्चुअली ड्राई करने के लिए डालने थे। तो मैंने चार बजे करीब अपने जो है कपड़ों को वॉश किया, क्योंकि भिगो के रख दिया था। तो मैंने बाद में उन्हें है ना वॉश करके फिर बाहर डाला। यहाँ हवा चलती है तो काफ़ी बार है ना कपड़े उड़ जाते हैं। तो सबसे पहला था कि मैं क्लिप निकाल लूँ, मुझे अगर ये दिख गया है तो ढूंढ मैं इंडक्शन रही थी, क्योंकि अभी मेरा गैस चूल्हा स्टार्ट नहीं हुआ है और उसमें है ना अभी हमें बुकिंग करवाना है, तभी वो भर के देंगे। तो बाकी देखते हैं अभी कितना टाइम लगता है। तो मैं सोची थी इंडक्शन पे कुछ तो काम बनेगा, कुछ तो रहेगा जो बच्चों के लिए दूध वगैरह गर्म हो पाए। बाहर से खाना चल तो रहा है लेकिन बेकार में हम लोगों को लग रहा है कि कभी तबीयत ना ख़राब हो जाए, तो ट्राई कर रही हूँ कि जल्द से जल्द मिल जाए, बट बहुत मुश्किल हो रहा है इतने सामान में। सभी को ओपन करके देखना पड़ रहा है और ज़्यादातर देख सकते हैं मेरे बॉक्स ना खुले हुए हैं, बट उनमें सामान रखा हुआ है, क्योंकि जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है उन्हें ढूंढना पड़ता है मुझे। किचन के जितने भी बॉक्स हैं वो लास्ट में रखे हुए हैं। और यहाँ अभी यही सब चल रहा है कि जो इम्पोर्टेंट होता है निकाल लेती हूँ, क्योंकि अभी मैं कोई बॉक्स है ना ज़्यादा ओपन करूँगी या इधर उधर ले जाऊँगी तो मेरे साथ विशु का भी चक्कर है, उसका भी मुझे ध्यान रखना पड़ रहा है। तो वैसे तो ये अभी काफ़ी हद तक खुल चुके हैं बॉक्सेस और काफ़ी सारे ऐसे हैं जिनमें कबर्ड वगैरह का सामान है, तो वो तो अभी छेड़ने का है ही नहीं। अच्छा, यहाँ मुझे है ना फ्रिज का कवर मिल गया था, तो मैं माइक्रोवेव है ना पहले फ्रिज पे ही रखा था, लेकिन मैंने कोने में सेट करने की कोशिश की, बट फिर कोई स्पेस नहीं मुझे मिल रहा था। तो फ़िलहाल तो मैंने इसको है ना फिर से इसी के ऊपर रख दिया। बाद में ये सब चेंज होते रहेंगे, जैसे कि पता है कि हम लोग मतलब औरतें कितना किचन में चेंजेस करते रहते हैं, जैसे जैसे स्पेस बनता रहता है। तो बस मैं भी ऐसे ही करती रहूँगी, थोड़ा सा चेंजेस होते रहेंगे। अच्छा, किचन के जो डब्बे हैं ना उन पे जैसे किचन लिखा हुआ है तो बस उसी को ही मैं टारगेट कर रही हूँ, खोल लेती हूँ। बाकी और चीज़ें तो मैं ऐसे छोड़ दे रही हूँ कि ये तो मुझे अभी देखना भी नहीं है, क्योंकि बहुत टाइम लगना है और ये सारी चीज़ें सेट होती जाएंगी, थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है।
बस मेरे को थोड़ा सा ये था कि अरु के स्कूल का है जो अभी तक एडमिशन नहीं हुआ था तो मेरे दिमाग में यही टेंशन था कि किचन सेट हो जाएगा ना तो फिर बच्चा एटलीस्ट स्कूल वगैरह जाएगा तो उसका लंच बॉक्स वगैरह रेडी करना है। तो वो भी हो जाएगा। तो फिर फाइनली मुझे यहाँ पे मेरा इंडक्शन मिल गया था। तो तभी फिर मैंने है ना थोड़ा सा दूध वगैरह के बारे में सोचा, नहीं तो मैं ना बच्चों को देखो कुछ भी खिला सकते हैं, कुछ भी है, लेकिन उनको दूध तो चाहिए ही रहता है। तो वो मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा था कि कुछ मिल जाए ये। तो बस जैसे ही मुझे इंडक्शन मिला तो मैं नीचे से फिर है ना बच्चों के लिए मिल्क लेकर के आई। और यहाँ एक चीज़ थी कि भई मुझे भी चाय का लत हो रही थी, इतना काम करने के बाद ना ऐसा लगता है कि बस गर्मा गर्म चाय मिल जाए। तो यहाँ मैंने कुछ बॉक्सेस और ओपन किए कि मेरा है ना चाय पत्ती वगैरह मिले। तो यहाँ कुछ चाय पत्ती वगैरह तो नहीं मिली, लेकिन मेरे मसाले के बॉक्सेस मिल गए थे, तो उनको भी मैंने सेट किया। तो बस नीचे से पहले मैंने दूध लिया और इनको बॉईल करने के लिए रखा, जिससे कि बच्चों को मिल पाए दूध वगैरह, क्योंकि शाम होती जा रही थी, काम में बिल्कुल टाइम का पता ही नहीं चल रहा था। और स्पेशली है ना इस इस वक्त है ना मेरे पास घड़ी भी नहीं थी, मैं सिर्फ है ना अपने मोबाइल में ही टाइम वगैरह चेक कर रही थी। तो एक रहता है ना सामने घड़ी रहती है तो टाइम का पता रहता है। तो ये देखिए मेरे जो जितने मसाले के डब्बे हैं ना वो प्रॉपर गंदे हो चुके हैं टेप लगाने से, और बहुत मतलब ये टेप ही लगाते हैं। अब ये धीरे धीरे क्या होगा, जैसे जैसे डब्बे खाली होंगे ना कुछ कुछ, तो ये मैं इनको वॉश करूँगी। फ़िलहाल ये चीज़ें मुझे मिल रही थी तो मुझे काफ़ी सुकून मिल रहा था कि कुछ तो बॉक्स ऐसे मिले जो है ना मेरे काम के रहेंगे, कुछ चीज़ें बन पाएंगी, मसाले वगैरह निकले। तो ये चाय पत्ती तो नहीं, लेकिन कॉफ़ी मिली, और मैं कॉफ़ी लवर बिल्कुल नहीं हूँ, मुझे कॉफ़ी पसंद ही नहीं आती है। पी लेती हूँ, लेकिन जितना मुझे चाय का क्रेज़ रहता है उसी से मुझे लगता है कि थोड़ी थकावट उतरी, लेकिन कॉफ़ी ने भी मेरा काम कर दिया था। तो यहाँ है ना बस मैंने बच्चों के लिए दूध बनाया और अपने लिए कॉफ़ी बनाई, और शाम को फिर बस इसके बाद मैंने है ना थोड़ा सा एक या दो घंटा है ना बैठी, रिलैक्स किया। फिर उसके बाद मैंने कोई बॉक्सेस नहीं खोले, क्योंकि ऑलरेडी सुबह से मैं बहुत सारे बॉक्सेस खोल चुकी थी, निकाल के सामान रख चुकी थी। कबर्ड का कुछ मिल रहा था तो बस वैसे ही रख दिया कि कुछ कपड़े जो मेरे ऊपर थे उनको मैंने रखा, बाकी फिर कुछ नहीं मैंने इधर उधर किया। मैंने कहा अब थोड़ा सा रिलैक्स करते हैं, ये काम तो अभी चलता रहेगा और पता नहीं कब तक चलने वाला है। मुझे भी नहीं समझ आ रहा था कि ये कब मुझे है ना रिलीफ मिलेगा इन सारे काम से, कब मैं है ना अपने रूटीन में आऊँगी। बट उसको थोड़ा सा टाइम लगना ही था, क्योंकि अभी अकेली थी और वीकेंड का मैं वेट कर रही थी। तो बस मैं यहीं पे अपने वीडियो का भी एंड करती हूँ और एक छोटा सा ब्लॉग मैं आप लोगों के साथ ये शेयर की हूँ। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और।
चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए मैं मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching. Bye.